हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास भी कोई सा भी फ़ोन है, रेडमी, ओप्पो, वीवो, सैमसंग वगैरह या कोई भी, और आपको यहाँ पे दिक्कत आती है कि आप नेट तो सुबह ऑन करते हो पर थोड़ी देर यूज़ करने के बाद वो नेट अपने आप ही बंद हो जाता है, तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। तरीका सिंपल है, फ़ोन के अंदर ऐसी सेटिंग दी होती है जिसके बाद आप जो नेट यूज़ करते हो वो अपने आप ही बंद हो जाता है। यहाँ पे आप वाईफाई इस्तेमाल कर रहे हो तो अलग तरीका है, और अगर आप सिम का नेट इस्तेमाल कर रहे हो तो अलग तरीका है। मैं आपको दोनों ही बता देता हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। यहाँ पे अगर आप सिम का नेट इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको यहाँ पे SIM card and mobile network पे जाना है और डाटा रोमिंग को ढूंढना है। डाटा रोमिंग आपके फ़ोन में कहाँ पर है, ये रहा, वरना आप सर्च भी कर सकते हैं। मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर डाटा रोमिंग आप लिखिए आपके फ़ोन में जहाँ पर भी है। तो यहाँ पे ये रहा डाटा रोमिंग, इस पर टच करें और अपनी डाटा रोमिंग बंद कर दीजिए। अगर आप बंद नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको साइज़ या लिमिट दिखाई देगी, आपको इसे जीबी पर सेट करना है और यहाँ पे आपको दस कर देना है। ये जीबी होना चाहिए और ओके कर दीजिए। करीबन दस जीबी डेटा रोज़ यूज़ होएगा। और यहाँ पे वैन एग्जिट दिखाएगा, इसे आप यहाँ पे इसे हटा के शो वार्निंग पे टच कर दीजिएगा। इसकी वजह से ही नेट अपने आप बंद हो जाता है। तो आप इसे देखिए, वरना डाटा रोमिंग बंद ही कर दीजिए। मेरे हिसाब से मैं नेवर पे कर देता हूँ और ये हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको वाईफाई या हॉटस्पॉट पे दिक्कत आ रही है तो आप अपने हॉटस्पॉट को चालू करें। चालू करने के बाद यहाँ पे हॉटस्पॉट मिलेगा, इस पर टच करें और यहाँ पे आपको मिलेगा हॉटस्पॉट, इसे ओपन करें तो ये वाला ऑप्शन देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेगा टर्न ऑफ हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली, ये ऑप्शन आप बंद कर दीजिए। ये तब के लिए है जब आपके फ़ोन में कोई हॉटस्पॉट कनेक्ट नहीं रहेगा, वाईफाई कनेक्ट नहीं रहेगा, तो ये बंद हो जाएगा। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।